कल रात लगभग ढाई पौने तीन बजे के आसपास एक मरीज अपनी पत्नी को लेकर आया और उसके हाथ में मामूली सी चोट थी, खरोंच लगी हुई थी। तो उसका हमने इलाज इलाज अच्छे से किया, लेकिन वो उस मामूली चोट को भी इतना गंभीर बता रहा था और हमसे बहुत बदतमीजी से बात कर रहा था, डॉक्टर से भी, और यहाँ का जो पैरामेडिकल स्टाफ है, गार्ड है, सबसे बदतमीजी से बात कर रहा था। वो नशे की हालत में था। हमने फिर भी उसका इलाज बहुत अच्छे से किया और उसका इलाज करके उसे वापस घर घर रवाना कर दिया। फिर लेकिन जब <clears throat> दूसरी बार आया, वो उसका मोबाइल खो गया और उसने मोबाइल ढूंढते ढूंढते वो वापस चला गया, घर चला गया। लेकिन 10-15 मिनट बाद वापस आया वो और यहाँ का जो स्टाफ है उस पर उसने इल्ज़ाम लगा दिया है कि स्टाफ ने मोबाइल चोरी किया है। जो हमारे गार्ड थे यहाँ पर राजा, उस पर इल्ज़ाम लगा दिया और गंदी गंदी गालियाँ और गाली गलौज करने लगा। अभद्र व्यवहार सिस्टर के साथ उसने किया है। तो ये मामला हुआ था सर।
रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। सिविल अस्पताल में डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ से अभद्रता, आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज, आरोपी को किया पुलिस ने गिरफ्तार, विभिन्न धाराओं में मामला दर्ज। सरकारी अस्पताल में स्टाफ की कमी, जिसकी वजह से विवाद होते हैं। परिजनों का आरोप है हमारा लड़का निर्दोष है, फंसाया जा रहा है। बेगमगंज सिविल अस्पताल में एक गंभीर घटना घटित हुई, जिससे अस्पताल के पूरे स्टाफ को हड़ताल की चेतावनी देने पर मजबूर कर दिया। घटना 27 अगस्त के रात लगभग 2 बजे से 3 बजे के बीच हुई, जब विजय नामक व्यक्ति अपनी पत्नी के इलाज के लिए अस्पताल लाया। डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ के द्वारा उसका समुचित उपचार किया गया, लेकिन इसके बावजूद विजय ने नशे के हालत में अस्पताल में उत्पात मचाना शुरू कर दिया। उसने नर्स के साथ अभद्र व्यवहार किया, डॉक्टरों के साथ गाली गलौज की और उन्हें जान से मारने की धमकी दी। ऐसा आरोप अस्पताल की तरफ से लगाए गए। हालात जब और बिगड़ गए, जब इलाज कराने में आधे घंटे बाद विजय अपने मोबाइल गुम होने पर ढूँढने अस्पताल आया। इस बार उसने कर्मचारियों पर अनर्गल आरोप लगाते हुए फिर से गाली गलौज की। मरीज की हालत को देखकर परिजन हमेशा आपा खो देते हैं, जिससे मरीज और डॉक्टर के बीच में तालमेल नहीं बैठ पाता है और विवाद उत्पन्न हो जाते हैं। ऐसे समय में मरीज के परिजनों को धैर्य रखकर मरीज का इलाज कराएँ, जल्दबाजी ना करें।
आप लोग हमेशा ध्यान रखें, डॉक्टर और मरीज उनके बीच का रिश्ता बहुत ही नाजुक होता है। जब मरीज का इलाज कर रहे होते हैं डॉक्टर, तब आप उसे भगवान बोलते हैं, पर डॉक्टर का डॉक्टर से अच्छा व्यवहार करते हैं। लेकिन जब वह रोगी दुर्भाग्यवश इस दुनिया से चला जाता है तो डॉक्टर को भला बुरा कहते हैं और कभी-कभी उसे पीटने पर भी तैयार हो जाते हैं। यह तरीका ठीक नहीं है। डॉक्टर धरती पर भगवान का रूप है, हमें हमेशा इनका सम्मान करना चाहिए। कोरोना महामारी के समय हमारे अपनों ने अपना साथ छोड़ दिया था, तब डॉक्टर अपनी चिंता किए बगैर अपने परिवार की चिंता छोड़कर हम लोगों की चिकित्सा में सेवा में लगे हुए थे और उनकी जान बचा रहे थे। और जान बचाते बचाते कई डॉक्टर अपनी जान खो चुके हैं, अपने परिवार से हमेशा हमेशा के लिए बिछड़ गए हैं। उनकी बदौलत ही हम अपने बीमार परिजनों का इलाज करवा पाते हैं। अस्पताल में मिल रही दिन रात की सेवा से हमारे समाज का स्वच्छ स्वरूप है, इसलिए हमेशा डॉक्टर का सम्मान करें और डॉक्टर मरीज का सम्मान करें। और डॉक्टर को चाहिए वह भी मरीज से हंसकर मुस्कुराकर बात करे, जिससे उस जिससे उसका आधा इलाज आपकी बातों से हो जाए। कोरोना महामारी में भी अपनी चिंता किए बगैर लगे रहे लोग जिंदगी बचाने के लिए। रात को जो घटना घटी मरीज और डॉक्टर के बीच में, और परिजनों ने जो उन पर डॉक्टर पर व्यवहार किया वह अच्छा नहीं किया। लोगों से बी न्यूज अपील करता है कि दिन रात 24 घंटे डॉक्टर अपनी सेवाएँ दे रहे हैं तो उनका सम्मान जरूरी है। मरीज बनकर आप इलाज कराने पहुंचे। सरकारी अस्पताल में, बेगमगंज की सरकारी अस्पताल में सुविधा नहीं है, स्टाफ की कमी है। स्टाफ की कमी से अस्पताल जूझ रहा है, जिसकी वजह से मरीजों को और परिजनों को परेशानी झेलनी पड़ती है और हमेशा सही समय पर उपचार उपलब्ध नहीं हो पाता। मरीजों के लिए भी पुलिस को सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुँची, लेकिन विजय में विजय नशे में धुत होकर उत्पात मचाता रहा, बाद में वहाँ से चला गया। अस्पताल के डॉक्टर और स्टाफ ने इस घटना को लेकर तुरंत पुलिस को लिखित शिकायत दी। हालाँकि जब आरोपी को गिरफ्तार नहीं किया गया था तो डॉक्टर और स्टाफ ने 24 घंटे का अल्टीमेटम देते हुए चेतावनी दी थी, यदि आरोपी के खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई तो अस्पताल को बंद कर दिया जाएगा। इस विरोध प्रदर्शन के दौरान कुछ डॉक्टर मरीजों का इलाज करते रहे, जबकि बाकी आधा स्टाफ जुलूस की शक्ल में थाने की ओर कूच कर गया। बेगमगंज टीआई संतोष सिंह ने बताया कि विजय ने अपनी पत्नी, जिसे मामूली खरोंच आई हुई थी, इलाज के दौरान नशे की हालत में अस्पताल में हंगामा किया।
उसने नर्स के साथ अभद्र व्यवहार किया और जान से मारने की धमकी दी। इस घटना के बाद विजय के खिलाफ शासकीय कार्य में बाधा उत्पन्न करने और चिकित्सा सुरक्षा अधिनियम 2008 के तहत विभिन्न धाराओं में मामला दर्ज किया और आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। सिविल अस्पताल बेगमगंज में डॉक्टर व नर्स से अस्पताल में भर्ती मरीज के परिजनों द्वारा अभद्र व्यवहार करने पर पुलिस ने तत्काल कार्रवाई कर अपराध पंजीबद्ध किया एवं आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया। आज मध्य प्रदेश सरकार ने आदेश जारी किए हैं। इसमें चिकित्सकों को कानूनी संरक्षण, सुरक्षा समितियों का गठन, प्रवेश पर नियंत्रण, बिजली, परिवहन, नाइट ड्यूटी में सुरक्षा और सीसीटीवी फुटेज और पुलिस गश्त नियंत्रण कक्ष, पुलिस के समन्वय और यौन उत्पीड़न की रोकथाम समितियों का संचालन शामिल है। रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट।
क्या हुआ, एक पेशेंट आया था एसबीआई से पत्नी को लेके। नाम, पत्नी का नाम था काजल, पति का नाम था विजय। तो क्या हुआ, रात में उसके पेशेंट को लेके आया था, उसका ट्रीटमेंट करवाया हम लोगों ने, अच्छे से ट्रीटमेंट हो गया था। तो वो वहाँ से आधे घंटे बाद चला गया निकल के। फिर आधे घंटे बाद आया और बोलता है यहाँ आके मोबाइल गुम गया है उसका छोटा भाई। उसके छोटे भाई के साथ मैंने मोबाइल दौड़वाया लेकिन नहीं मिला। फिर जाने के बाद वो जो भी था विजय, विजय आया यहाँ घूमते घूमते, मैं इधर बैठा था, इधर बेंच लिए। रात में हम चार स्टाफ बैठे थे, नर्सिंग स्टाफ भी थी। तो क्या हुआ, उसने आके डायरेक्ट मुझे गाली दी, कोई बात नहीं, गाली देने लगा, कहने लगा मिनिमम 20 सेकंड में पुलिस वाले यहाँ सा, सारे उपलब्ध हो गए थे, लेकिन पुलिस वालों पे भी कोई कंट्रोलिंग नहीं हो पाई। वो उनको भी गाली देता रहा, बदतमीजी करता रहा। उसके खिलाफ रात में कोई कार्रवाई नहीं हुई। उसने झूमा झटकी की, उसकी माँ ने भी झूमा झटकी की यहाँ पे।